दोस्तों, बजट के पहले बाजार काफी ज्यादा वॉलेटाइल दिख रहा है। एक तरफ तो गिरावट हो रही है और फिर से बाजार रिकवर भी हो रहा है। समझ में नहीं आ रहा कि क्या किया जाए। लोगों को काफी ज्यादा कंफ्यूजन है इस समय। जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है Adani Group. Adani Group के कुछ शेयरों में तो तेजी बनी हुई है, लेकिन कुछ शेयरों में यहाँ पे लोअर सर्किट लगा हुआ है और Adani Group के शेयरों की जबरदस्त धुलाई भी हो रही है और Adani Group की नेटवर्थ लगातार कम हो रही है। अब ये एक बहुत बड़ा ही एक प्रॉब्लम की तरफ बढ़ रहा है ये मामला। क्या इससे बाहर निकल जाएगा Adani Group या फिर अभी बहुत बड़ा लॉस होने वाला है? तो एक और बड़ी यहाँ पे चौंकाने वाली खबर निकल के आ रही है कि आने वाले समय हो सकता है कि Adani Group के शेयरों की वेटेज को कम कर दिया जाए। अगर ऐसा हो जाता है, मॉर्गन स्टैनली इंडेक्स ने अगर इसकी वेटेज को कम किया तो फिर क्या होगा, फिर क्या भयंकर गिरावट होगी। यहाँ पे एलआईसी ने भी अपना स्टेटमेंट दिया है, क्योंकि लगातार कहा जा रहा है कि एलआईसी को इससे बड़ा धोखा होगा, तो एलआईसी ने क्या कहा है वो जानेंगे। और दूसरी तरफ पीएनबी ने भी अपना बयान दिया है, उनका क्या कहना है जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। और आगे क्या संभावना बनेगी, क्या इस समय Adani Group के शेयरों से हमें दूर हो जाना चाहिए या फिर इस समय गिरावट का फायदा उठा के इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, इन सारी बातों को समझेंगे इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले अगर हम बीएसई सेंसेक्स की बात करें तो अभी 59,395 के स्तर पर है, लगभग 12 बजे के आसपास का टाइम है। 105 पॉइंट की गिरावट के साथ में 0.18% की गिरावट है, लेकिन आप देख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा उठापटक देखने को मिल रही है। लगभग 300 पॉइंट की तेजी भी देखी और अगर आप देखें तो यहाँ पे लगभग 400-500 पॉइंट की गिरावट भी देखी, यानी दोनों तरफ का माहौल बना हुआ है, गिरावट भी हो रही है और फिर बाजार रिकवर भी हो रहा है। अभी 100 पॉइंट की गिरावट है। आप ये देख सकते हो कि आज जो गिरावट है वो निफ्टी 50 में, यानी लगातार जो पिछले 2-3 ट्रेडिंग सेशन से हम देख रहे थे कि निफ्टी नेक्स्ट 50 की वजह से बाजार गिरा था, लेकिन आज निफ्टी नेक्स्ट 50.95% अप है। गिरावट के बावजूद भी वहाँ पे 1% की लगभग हमें तेजी देखने को मिल रही है। लेकिन इस गिरावट में सिर्फ आपको निफ्टी 50 और निफ्टी 100 ही गिरते हुए दिखाई देंगे, बाकी ओवरऑल सारे के सारे इंडेक्स ग्रीन है। इसका मतलब आज बाजार में उतनी बड़ी गिरावट नहीं है। स्मॉल कैप आज जबरदस्त दौड़ रहा है, यहाँ पे देख सकते हो 1% से लेकर 2% के बीच में स्मॉल कैप में जबरदस्त तेजी बनी हुई है और मिड कैप भी ठीक काम कर रहा है। अब ये देख सकते हो कि आज जो सबसे शानदार तेजी है वो पीएसयू बैंक में है, जिसकी पिटाई होती पिछले दिनों, आज पीएसयू बैंक ही दौड़ रहा है। प्राइवेट सेक्टर भी लगभग थोड़ा सा ग्रीन है, लेकिन मेटल इंडेक्स भी दौड़ रहा है 1.72% की तेजी के साथ, मीडिया सेक्टर भी 1.4% की तेजी है। लेकिन आज जो गिरावट हो रही है और जो बाजार में दबाव बन रहा है वो है निफ्टी आईटी से 1.36% की काफ़ी बड़ी गिरावट, और थोड़ी सी गिरावट आपको फार्मा में दिखाई देगी लगभग आधा परसेंट की, निफ्टी फाइनेंशियल में भी थोड़ी सी गिरावट है और एफएमसीजी सेक्टर में भी आधा परसेंट की गिरावट है। तो बाजार के जो लूजर अगर आप देखें तो आईटी इंडेक्स है, जिसकी वजह से थोड़ा सा दबाव देखने को मिल रहा है। अब Adani Group के शेयरों की बात करें, अदानी पावर में यहाँ पे 5% का लोअर सर्किट लग गया, स्टॉक 223 तक आ गया। ऊपर से लेवल से देखें तो लगभग आधी कीमत हो चुकी है, लोगों को जबरदस्त लॉस हुआ है अदानी पावर में। अदानी विल्मा लिमिटेड की बात करें, स्टॉक फिलहाल 446, 66 के आसपास अच्छा हुआ है, यहाँ पर भी 5% का लोअर सर्किट लगा और इसमें भी बहुत जबरदस्त गिरावट हो गई है, लगभग ऊपर के लेवल से देखें तो 80% स्टॉक गिरा है।
अगर हम अदानी ग्रीन एनर्जी की बात करें तो स्टॉक फिलहाल 1158 के आसपास है, जहाँ पे 2.57 परसेंट की गिरावट है। और एनडीटीवी की बात करें, क्योंकि ये भी अब Adani Group का हिस्सा बन चुका है, तो 242 पर है, जहाँ पे 0.57 परसेंट की गिरावट है। लेकिन कुछ स्टॉक है जो इस समय तेजी से बढ़ रहे हैं आगे, जिसमें आप देख सकते हो अदानी इंटरप्राइज लिमिटेड 2977 के स्तर पे यहाँ पे देख सकते हो 2.91 परसेंट की तेजी देखने को मिल रही है। इसके अलावा अगर आप देखें तो अदानी पोर्ट्स और स्पेशल इकोनॉमिक जोन की बात करें तो 611 पर है, जहाँ पे 2.50 परसेंट की तेजी है। अदानी ट्रांसमिशन भी तेजी के साथ आगे बढ़ रहा है, 1736 के स्तर पे 1.63 परसेंट की तेजी है। एसीसी सीमेंट की बात करें तो 1974 के स्तर पे 3.72 परसेंट की तेजी है। अंबुजा सीमेंट सबसे शानदार रिटर्न दे रहा है, 406 पर लगभग 5 परसेंट की तेजी है। तो कुल मिला के देख सकते हो कि कुछ स्टॉक में तो रिकवरी शुरू हो चुकी है, लेकिन कुछ स्टॉक है जो अभी भी बहुत ज़बरदस्त लॉस दे रहा है। स्पेशली आप देखें तो अदानी पावर, अदानी विलमार में लोगों को बहुत भारी लॉस हुआ है और यही स्टॉक काफ़ी ज़्यादा दौड़े थे कुछ दिनों में। सबसे बड़ी बात है कि इस जो रिपोर्ट निकल कर अमेरिकी शॉर्ट सेलर कंपनी ने जो अपनी रिपोर्ट दी हिंडनबर्ग ने, उसके बाद में Adani Group के शेयरों की जो मार्केट वैल्यू है उसमें 65 अरब डॉलर की कमी आ गई है। बहुत ही ज़बरदस्त लॉस हुआ है और आप देख सकते हो कि भारी लॉस के साथ में Adani Group की कंडीशन बहुत ज़्यादा वीक हुई है इस समय। सबसे बड़ा जो मार पड़ रही है इस समय वो है यहाँ पे अदानी इंटरप्राइजेस के आईपीओ की, जहाँ पे देख सकते हो कि इसमें जो रिस्पॉन्स है वो काफ़ी फीका हो गया है। इसकी प्राइस बैंड रखी गई है two three thousand two hundred seventy six की, अभी स्टॉक उससे काफ़ी नीचे ट्रेड कर रहा है और लोग इसमें अभी फ़िलहाल बिल्कुल यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर के तो पार्टिसिपेट दिखाई नहीं दे रही है। सबसे बड़ी बात है कि जो इसकी बिड है करीब 4.55 करोड़ शेयरों की, उसमें से मात्र सोमवार को 14 लाख शेयरों की ही यहाँ पे बिड मिला, यानी तीन परसेंट की बिड है। अभी आप देख सकते हो कि आज अंतिम दिन है और यहाँ पे देख सकते हो कि डीआई और म्यूचुअल फंड ने यहाँ पे कोई खास इसमें इंटरेस्ट नहीं लिया है। और सबसे जो बड़ी बात है कि जो मार्केट एक्सपर्ट है हेमांग जानी, उनका कहना है कि मौजूदा मार्केट प्राइस पर रिटेल इन्वेस्टर बिल्कुल यहाँ पे इंटरेस्ट नहीं ले रहे और हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद में अगर देखें तो इस सेंटीमेंट को बहुत बड़ा झटका लगा है। और अगर एफपीओ अपने पूरा नहीं भरेगा तो फिर आप समझ सकते हो कि ये एफपीओ का जो पैसा है वो वापस करना होगा, यानी कम से कम 90 परसेंट एफ को भरना जरूरी है। अगर ऐसा नहीं होगा तो इन्वेस्टर के पैसे वापस लौटाने होंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो कि आज अंतिम दिन है, अगर आज ये 90 परसेंट पूरा फुल फुल नहीं हुआ, भरा नहीं है, तो फिर पैसे वापस लौटाने में एक बड़ा झटका और लग सकता है Adani Group को। वैसे क्या इसकी डेट को बढ़ाया जा सकता है? हो सकता है इसकी डेट को आगे कुछ समय के लिए बढ़ाया जा सकता है, ये भी संभावना है। इस टेंशन के माहौल में एक राहत भरी खबर निकल कर आई Adani Group के, जब अदू अबू धाबी की जो फर्म है आईएचसी, उसने अनाउंस किया कि हम Adani Group के इस एफपीओ में करीब 3261 को बीच का निवेश करने जा रहे हैं। और आप ये देख सकते हो कि इससे एक थोड़ा सा सेंटीमेंट सुधरा है और आप ये देख सकते हो अबू धाबी की कंपनी आईएससी अपनी जो सहायक सब्सिडरी कंपनी है green transmission investment holding RAC के लिमिटेड के जरिए इसमें इन्वेस्टमेंट करने जा रही है। अब यहाँ पे देखिए, इस इन्वेस्टमेंट के मौके पे जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है सैयद बसर शोएब, उनका कहना है कि हम लंबी अवधि के नज़रिए से विकास की मजबूत संभावना देखते हैं और, और हम Adani Group के सिद्धांतों से प्रेरित है और हमें लग रहा है कि इसमें निवेश हमारा आगे जाके हमें अच्छा रिटर्न देगा और इसीलिए हमने यहाँ पे भरोसा करके ही यहाँ पे निवेश किया है। तो यहाँ पे पूरे टेंशन के माहौल में एक थोड़ी सी राहत भरी खबर Adani Group के लिए निकल कर आया कि अबू धाबी की कंपनी ने इनके अंदर निवेश किया है एफपीओ के अंदर। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो Adani Group ने इस पूरे साजिश को जलियांवाला बाग का है कि एक तरह से देखें तो ये हजारों मील दूर बैठी संस्था ने हमारे निवेशकों को गुमराह करने की ये साजिश रची है और ये बिल्कुल जलियांवाला बाग जैसी है जिसमें भारत में जो एक तरह से भारत की बढ़ती हुई इकोनॉमी को रोकने के लिए ये एक हमला किया गया है, ये कहना है Adani Group का। अब यहाँ पे देख सकते हो एलआईसी ने भी काफ़ी बड़ा बयान दिया है। उनका कहना है कि हमारा निवेश जो हमारा टोटल निवेश है उसमें मात्र पॉइंट नाइन एट परसेंट का ही पैसा लगा है Adani Group के अंदर। यानी उनका कहना है कि हमने Adani Group में thirty thousand one hundred twenty seven rupees का इन्वेस्टमेंट किया था, जो अब fifty six thousand one hundred forty rupees हो गए। यानी जो हमने इन्वेस्टमेंट किया था उससे अभी भी रकम हमारी लगभग दुगना के बराबर है, तो हमारे को कोई तकलीफ ज़्यादा नहीं है और हमारा जो टोटल निवेश है वो पॉइंट नाइन एट परसेंट नहीं, वन परसेंट भी नहीं है। और जो नियम है उस नियमों के तहत ही हमने निवेश किया है, तो इससे एलआईसी को कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला। दूसरी तरफ देखें तो इसने अदानी इंटरप्राइजेस का जो एफपीओ, उस एफपीओ में भी एंकर इन्वेस्टर के तरीके पे 300 करोड़ का निवेश भी किया है और पहले से कंपनी में उनकी 4.23% की हिस्सेदारी है। तो कुल मिला के एलआईसी ने यहाँ पे कहा है कि इस Adani Group के टेंशन से कंपनी को कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, एलआईसी बहुत मजबूत है और जो हमने इन्वेस्टमेंट किया था वो इन्वेस्टमेंट अभी भी हमारा दुगना है, इस समय हुआ है। एल आई जितना भी Adani Group में हमने निवेश किया था और हमारी जो हिस्सेदारी है वो पूरे निवेश की हमारे जो है उसमें मतलब एक परसेंट से भी कम है, तो ऐसे में एलआईसी को ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। अब यहाँ पे पीएनबी ने भी एक बड़ा बयान दिया है, उन्होंने अपना रिजल्ट भी डिक्लेयर किया और रिजल्ट के समय उन्होंने कहा है कि हमने Adani Group को करीब सेवन थाउजेंड करोड़ का यहाँ पे कर्ज दिया हुआ है। उनका कहना है कि इसमें से पच्चीस सौ करोड़ रुपए जो है हवाई अड्डा के निर्माण के लिए हमने दिए हुए और दूसरी तरफ उनका कहना है कि हमारा निवेश मात्र फोर्टी टू करोड़ का है, बाकी हमने कर्ज दिया हुआ है और हमारे कर्ज की साइज़ के हिसाब से ये कोई बड़ी बात नहीं है, कोई बड़ा कर्ज नहीं है, इससे हमें कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन फिर भी हम इसमें Adani Group से उनका फीडबैक मांगा है और हम आगे की गतिविधियों पर बारीकी से नज़र रखे हुए हैं। सबसे बड़ी बात है कि हिंडनबर्ग लगातार शॉर्ट सेलर के तौर पे बहुत ज़्यादा कुख्यात है और ये बहुत सारी कंपनियों में ऐसे ही प्रॉब्लम दे चुका है और उनको बहुत ज़्यादा उनकी प्राइस को नीचे ला चुका है और खुद का फ़ायदा उठा चुका है। अब देखें तो अमेरिका में 2016 में उन्होंने आरडी लीगल के ऊपर ऐसी रिपोर्ट निकाली, वहाँ पर काफ़ी ज़बरदस्त लॉस हुआ। उसके बाद 2017 में उन्होंने देख सकते हो पर्शियन गो गोल्ड के ऊपर भी ऐसी तरह से रिपोर्ट लेकर आए थे। उसके बाद देखें तो ओपेको हेल्थ 2017 में ही ये अमेरिका की कंपनी है जिसके ऊपर इन्होंने अपनी तरफ से जांच रिपोर्ट जारी की थी। इसके बाद देखें तो रॉयड ब्लॉकचेन अमेरिका की कंपनी है 2017 में। इसके बाद में अगर देखें तो एफ्रिया कनाडा की कंपनी 2018 में उसके ऊपर भी रिपोर्ट पेश की थी और उसकी काफ़ी ज़्यादा लॉस हुआ था कंपनी को। उसके बाद ब्लूम एनर्जी अमेरिका की कंपनी है 2019 में उसके ऊपर रिपोर्ट पेश की थी। इसके बाद देखें तो एच एम फूड्स अमेरिका की कंपनी है 2020 में उसके ऊपर भी ये रिपोर्ट लेकर आए थे। उसके बाद में देखें तो निकोला अमेरिका की कंपनी 2020 में उसको भी ज़बरदस्त लॉस दिया और 2022 में अमेरिकी कंपनी ट्विटर के ऊपर भी ये अपनी रिपोर्ट दे चुके हैं और वहाँ पर भी ट्विटर के शेयरों में भारी गिरावट हुई। और अब इंडिया की कंपनी Adani Group के उन्होंने ऊपर रिपोर्ट लाई और ऐसे में जांच के दायरे में है वो खुद ही अमेरिका में कि क्या वो खुद के फायदे के लिए इस तरह से रिपोर्ट निकाल के लेके आते हैं। और यहाँ पर रिपोर्ट में निकल के आया ऑलरेडी कि इन्होंने पहले से ही पोजीशन शॉर्ट की बना के रखी हुई है Adani Group के शेयरों में। और इसीलिए यहाँ पे तो सेबी ने भी कहा है कि जिसने जिसने शॉर्ट सेल किए हुए हैं Adani Group में उनकी हम जांच करेंगे, तो ये जांच के दायरे में हिंडनबर्ग भी आने वाला है। यहाँ पे एक देख सकते हो कि जो एक और बड़ी टेंशन वाली बात निकल के आ रही है Adani Group के लिए वो ये है कि हो सकता है कि एमएससीआई इंडेक्स में भी इनकी जो वेटेज को कम कर दिया जाए। तो यहाँ पे देख सकते हो मॉर्गन स्टैनली कैपिटल इंटरनेशनल जो इंडेक्स है वो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद में Adani Group के मार्केट पार्टिसिपेंट से फीडबैक मांग रहा है। अगर उनको फीडबैक बुरा लगा तो फिर Adani Group के शेयरों का वेटेज गिर सकता है। यानी आप देख सकते हो कि आने वाले समय एक बड़ा खतरा और देखने को मिल सकता है। अगर इस एमएससीआई इंडेक्स के अंदर इसके वेटेज को कम किया गया तो इसकी शेयर की प्राइस और नीचे जा सकती है, यानी आने वाले समय ये शेयर और नीचे जाते हुए दिखाई दे सकते हैं। लेकिन अगर आप देखें तो जिस तरह से काफ़ी शेयरों ने बाउंस बैक दिया है उस हिसाब से लग रहा है कि फिर से बड़ी गिरावट की संभावना तो नहीं है, लेकिन जो स्टॉक काफ़ी ज़्यादा दौड़े थे उसमें थोड़ी सी गिरावट हो सकती है। लग रहा है कि जल्दी यहाँ पे मामला पटरी पे आएगा, लेकिन अभी हमें वेट करना होगा। वैसे भी अगर बाजार में अगर आपको नया निवेश करना है तो एक बार कल हमें बजट का इंतजार करना होगा, बजट के बाद में ही डिसीजन लिया जा सकता है कि बाजार में हमें आगे क्या करना है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के बारे में ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.